राज्य के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की क्रिश्चियन पत्नी का आखिरकार जातीय जनगणना में किस हिसाब से गणना किया गया है, यह सवाल सम्राट चौधरी पूछ रहे हैं। सम्राट चौधरी कहते हैं कि बड़े स्तर पर जैसे तेजस्वी यादव ने एक ईसाई लड़की से शादी की, वैसे ही अंतरजातीय और अंतरधार्मिक शादियां हुई हैं, जहां पर लड़की किसी और जात की है, लड़का किसी और जात का है, लड़की किसी और धर्म की है, लड़का किसी और धर्म का है। तो आखिरकार इसका मैकेनिज्म क्या है जिस आधार पर जातीय जनगणना संपन्न हुई है? अब जब सम्राट चौधरी तेजस्वी यादव की पत्नी को इस मामले में घसीट कर लाते हैं, तब इसके बाद तेजस्वी यादव की पत्नी को लेकर भी चर्चा चलती है। आप या हम या पूरा बिहार नाम जानता है राजश्री यादव, लेकिन राजश्री यादव के पहले उनका नाम हमने आज तक की एक रिपोर्ट में पढ़ा तो उसमें लिखा गया था कि राशेल गोडिन्हो उर्फ एलेक्सिस उनका नाम था, जिसको बदलकर शादी के बाद किया गया राजश्री यादव। हो सकता है हम नाम बोलने के क्रम में थोड़ी गलती कर रहे हो, लेकिन आप समझ रहे हैं इतना बहुत है। और आगे इसी पर बातचीत करेंगे कि आखिरकार जातीय जनगणना का मुद्दा आप तेजस्वी यादव की क्रिश्चियन पत्नी के ऊपर कैसे आ गया। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं भी जाएंगे तो सिर्फ एक तरफ का किराया लगेगा, जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं हम अपने खबर पर। सम्राट चौधरी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष। अब सम्राट चौधरी तेजस्वी यादव के तेजस्वी यादव के परिवार या उनकी पत्नी को लेकर टिप्पणी क्यों करते हैं? तो वो कहते हैं कि आखिरकार जो जाति आधारित जनगणना हुई है उसका मैकेनिज्म क्या है, मतलब कि उसका तरीका क्या है। अब सम्राट चौधरी के कहने का मतलब क्या है इसको समझिए। सम्राट चौधरी पूछते हैं कि जैसे तेजस्वी यादव ने, इस राज्य के उप मुख्यमंत्री ने अपने धर्म और अपने जाति से अलग हटकर एक लड़की से शादी की है, वैसे ही इस पूरे प्रदेश में बड़े पैमाने पर जो युवा लड़के हैं उन्होंने दूसरे जाति की या धर्म की लड़कियों से शादी की है, एक दूसरे के धर्म जाति के बंधन को तोड़कर शादियां हुई हैं। तो आखिरकार मान लीजिए कि कोई क्रिश्चियन लड़की अगर तेजस्वी यादव से शादी करती है तो आखिरकार उसका गणना जातीय आधारित जनगणना में क्या हुआ है, यह बात सम्राट चौधरी पूछते हैं।
अब चूंकि राजश्री यादव को हम सब राजश्री यादव बोलते हैं, राजश्री यादव के नाम से आप तमाम प्रकार की अगर कभी खबर भी सुनते होंगे तो सुनते होंगे, मतलब कि राजश्री यादव शादी के बाद यादव हो गई। लेकिन सम्राट चौधरी पूछते हैं यही बात कि आखिरकार राजश्री का गणना किस मैकेनिज्म पर हुआ, और इसी प्रकार से इस पूरे राज्य में कई हजार परिवार हैं, उनका गणना किस आधार पर हुआ। सम्राट चौधरी इसके बाद कहते हैं कि अब अगर इतना ही सर्वे का ख्याल रखना था तो अति पिछड़ा को सीएम की कुर्सी पर बिठा दीजिए, अति पिछड़ा को आप लाकर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा दीजिए, और अति पिछड़ा को मुख्यमंत्री की कुर्सी जिस दिन आप सौंप देंगे तब हम मानेंगे कि हाँ, आप लोग जो जाति आधारित जनगणना के बाद सामाजिक बराबरी की बात कर रहे थे वो सामाजिक बराबरी हो रहा है। फिलहाल सम्राट चौधरी तेजस्वी यादव की पत्नी राजश्री यादव, और हमने आपको कहा कि उनका पहले का नाम आज तक ने अपने रिपोर्ट में लिखा है एलेक्सिस, और एक और नाम लिखा है कि राशेल गोडिन्हो। अब यह दोनों नाम क्रिश्चियन नाम है और सबको पता है कि राजश्री यादव क्रिश्चियन थी, तो जाहिर सी बात है कि बचपन में उनका नाम कुछ क्रिश्चियन नाम होगा, और इसी बात की अब चर्चा चल रही है। और सम्राट चौधरी तेजस्वी यादव की पत्नी को जातीय आधारित जनगणना में घसीट कर लेकर आए हैं कि आखिरकार जो इस प्रकार की शादियां हुई हैं उनका गणना किस मैकेनिज्म पर हुआ है। अब आपकी क्या इस पर प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।